हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका इंटरव्यू क्लासेस में। बात करेंगे अपने सामाजिक विज्ञान का जो पेपर होने वाला 16 मार्च का, उसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्त स्थान वाले और बहुवैकल्पिक प्रश्न हैं उनके बारे में। इस प्रकार से आपको सभी किताबों के सारे चैप्टर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर टाइप के मिल जाएंगे, ठीक है। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर इससे पहले जो वीडियो अपलोड किया गया जिसमें भारत और समकालीन विश्व के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो नहीं देखे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है, वहाँ जाकर देख सकते हैं, वहाँ पर आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। अब हम बात करेंगे अपने समकालीन भारत का भूगोल, मतलब समकालीन भारत में जो अपनी जियोग्राफी किताब उसके बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें पहला चैप्टर है अपना संसाधन एवं विकास। इसके जो मोस्ट Important MCQs है, बहुवैकल्पिक प्रश्न है और रिक्त स्थान है, उनको डिस्कस करेंगे। पहला प्रश्न है अपने पास, वह संसाधन जिन्हें भौतिक, रासायनिक, यांत्रिक प्रक्रियाओं द्वारा पुनः उत्पन्न किया जा सकता है उन्हें हम क्या कहेंगे? उनमें से हैं उत्पन्न किया जा सकता है, किसे किया जा सकता है? यहाँ पे ये ऑप्शन दिया, परिभाषा नहीं पूछी है ना, पवन ऊर्जा को या फिर अपने लौह अयस्क, धातु या कार्बनिक पदार्थ। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा अपना? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा पवन ऊर्जा, ठीक है ना, जिन्हें हम यांत्रिक प्रक्रियाओं द्वारा पुनः उत्पन्न कर सकते हैं, ठीक है ना। अगला है, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का निम्नलिखित में से मुख्य कारण क्या है? कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा कि भूमि निम्नीकरण हो रही है उसका मेन कारण क्या है? अधिक सिंचाई कर रहे हैं इसलिए, वनोन्मूलन है, गहन खेती है, अति पशुचारण है, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, अधिक सिंचाई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन से प्रांत में सीढ़ीदार यानी सोपानी खेती की जाती की जाती है? कहाँ पे की जाती है? उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा या उत्तर प्रदेश। तो ये कहाँ पे की जाती है? अपने उत्तराखंड में की जाती है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, कौन से राज्य में काली मृदा मुख्य रूप से पाई जाती है? तो काली मिट्टी कपास के लिए बहुत ही उपयोगी होती है और ये कहाँ पे पाई जाती है ये आपको बताना, ऑप्शन करेक्ट होगा अपना गुजरात के अंदर, यहाँ पे गुजरात होगा, ठीक है ना। चलिए अगला देखते हैं, ज्वारीय ऊर्जा किस प्रकार का संसाधन है? ज्वारीय ऊर्जा कौन सा संसाधन है? तो देखिए अजैविक, मानवकृत, अचक्रीय या पुनः पूर्ति योग्य। तो ऑप्शन होगा अपने द, पुनः पूर्ति योग्य, ठीक है ना, ऑप्शन द करेक्ट करेंगे। अगला है, लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? तो नवीकरणीय योग्य, जैव प्रवाह या अनवीकरणीय योग्य। तो अनवीकरणीय योग्य ऑप्शन करेक्ट करेंगे इसमें, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन द्वारा निर्धारित वनों के अंतर्गत कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र वांछित किए गए हैं? कहने का मतलब जो अपने राष्ट्रीय वन नीति बनी कब? उन्नीस सौ बावन में, इसके अनुसार कितने भौगोलिक, कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन होने चाहिए, ठीक है ना। तो ऑप्शन देखिए चौरानवे, चौपन, तैंतीस या बीस। तो आप जानते हुए बड़ा इजी क्वेश्चन है, थर्टी थ्री परसेंट पे होने चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अपना, पूर्वोत्तर और मध्य भारत में वनों की कटाई और निम्नीकरण का प्रमुख कारण क्या है? तो जो पूर्वोत्तर और मध्य भारत में ना स्थानांतरित खेती के कारण ये सारी समस्याएं होती है, ठीक है ना। अपने रिक्त स्थान वाले इसमें देखते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कि काली मृदाओं को मृदाएं भी कहा जाता है, काली मृदा को रेगर मृदा भी कहा जाता है, ठीक है ना, ध्यान रखना, ठीक है। संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग के लिए एक सर्वमान्यकरण नीति है क्या? नियोजन, विवेकपूर्ण संसाधनों का उपयोग किया जाना चाहिए, ठीक है। अगला देखते हैं अपने चैप्टर वन एवं वन्य जीव, दूसरा चैप्टर, इसके मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस। इनमें से कौन सी टिप्पणी प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के हास्य का सही कारण नहीं है? मतलब कौन सा वो सही कारण नहीं है? कृषि प्रसार, ये तो सही कारण है जिसके कारण वनस्पति जात और प्राणी जात नष्ट हो रही है क्योंकि कृषि का प्रसार कर रहे हैं, ये तो सही बात है। वृहद स्तरीय विकास परियोजना, ये भी सही बात है क्योंकि हम विकास परियोजनाएं लागू कर रहे हैं तो प्राणी जात को नुकसान हो रहा है, वनस्पति काटी जा रही है, ठीक है। तीव्र औद्योगिकरण शहरीकरण, ये भी सही बात है। पशु चारण और लकड़ी ईंधन, लकड़ी ईंधन प्राप्त करना, ये नहीं है। इनमें से एकदम सही कारण कौन सा? ये वाला, ठीक है ना, ऑप्शन बी टिक कर देंगे हम यहाँ पे, ठीक है। अगला देखते हैं अपने, इनमें से कौन सा तरीका समुदायों का सीधी भागीदारी नहीं करता है? कौन सा तरीका समुदाय की सीधी भागीदारी, कौन सा? देखिए, संयुक्त वन प्रबंधन, चिपको आंदोलन, बीज बचाओ आंदोलन, या चौथा है अपना ऑप्शन वन्य जीव पशु विहार का परिसीमन। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा अपना? डी ऑप्शन, ठीक है, वन्य जीव पशु विहार का परिसीमन, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित प्राणी और पौधों को उनके अस्तित्व के वर्ग से मेल करो, ठीक है ना। आपको मेल करना है कि काला हिरण, ठीक है ना, इसमें लुप्त और संकटग्रस्त एशियाई हाथी, जंगली अपने अंडमान जंगली सुअर, हिमालयन भूरा भालू, गुलाबी सिर वाले बत्तख और सामने ये है, इनको क्या करना है? मिलान करना है। तो देखिए करेक्ट आंसर देखिए, इसमें हम मैच करेंगे, इनको मिलान करेंगे, ठीक है, कि क्या इनकी कैटेगरीज है, ठीक है। तो अपने देखिए जो काला हिरण है, काला हिरण क्या है? काला हिरण है अपने संकटग्रस्त, ठीक है ना, तो इससे मिलान कर लेंगे, ठीक है। फिर एशियाई हाथी, ये है अपने सुभेद्य, सुमेध्य, ठीक है ना, ये कर दिया, ठीक है। अंडमान जंगली सुअर, ये है स्थानिक, ठीक है। फिर है हिमालयन भूरा भालू, ये है दुर्लभ, दुर्लभ कैटेगरी में आता है, ठीक है। और गुलाबी सिर वाली बत्तख है लुप्त, ठीक है ना। इस प्रकार से इनको मिलान कर लेना, याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपना, और इनके आंसर यूं सामने लिखे पड़े हैं, ठीक है ना। अगला है अपना, चिपको आंदोलन से जुड़े हुए पर्यावरणविद हैं। चिपको आंदोलन से कौन जुड़े हुए थे? सुंदरलाल बहुगुणा, राजेंद्र सिंह, अमृता देवी विश्नोई या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो करेक्ट ऑप्शन क्या लिखेंगे, कौन थे अपने इनसे जुड़े हुए? इनके बारे में हल्की फुल्की जानकारी आपको सबके बारे में होनी चाहिए। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अपना ऑप्शन ए, ठीक है ना, सुंदरलाल बहुगुणा। फिर है भारत में वन्य जीव अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? तो ये कौन से वर्ष लागू हुआ था अपने? 1972 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं छठा, निम्न में से कौन सी प्रजाति संकटग्रस्त है? इनमें से कौन सी प्रजाति वो संकटग्रस्त है, ठीक है ना। तो देखिए मणिपुरी हिरण, गेंडा, शेर की पूंछ वाला बंदर या उपरोक्त सभी। तो द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ये सभी जो है संकट की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है अपना, सरिस्का वन्य जीव पशु विहार किस राज्य में स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली या बिहार। तो ये अपने राजस्थान में, ठीक है ना, सरिस्का, ठीक है। भारत में टाइगर प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया था? भारत में टाइगर प्रोजेक्ट कब शुरू हुआ था? 1970 में, 71 में, 1972 में या फिर 1973 में। तो टाइगर प्रोजेक्ट शुरू हुआ था अपने 1973 में, ठीक है ना। ऑप्शन द करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं अपने इसमें नेक्स्ट वाला चैप्टर है अपने, आगे वाले क्वेश्चन देखते हैं। पहले वनों में हमें, वनों से हमें प्राप्त होता है, क्या प्राप्त होता है, ठीक है। तो ऑप्शन है अपने भोजन, दवाइयाँ, लकड़ी या उपरोक्त सभी। तो ये बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, उपरोक्त सभी सारी चीज़ें हमें वनों से मिलती है, ठीक है। एशियाई चीता को भारत में कब लुप्त घोषित किया गया? मतलब एशियाई जो चीता है उसको भारत में लुप्त घोषित कर दिया, लेकिन कौन से साल में घोषित किया गया? तो उन्नीस सौ बावन या चौपन या छप्पन या अट्ठावन। तो करेक्ट ऑप्शन अपना ए हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन अपने भारत के किस राज्य में स्थायी वनों के अंतर्गत सबसे अधिक क्षेत्र है, वह कौन सा है? तो वो हो जाएगा अपने मध्य प्रदेश, ठीक है, जिसमें स्थायी वनों का सबसे अधिक क्षेत्र है, ठीक है ना। अगले हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर जो कि है इसका तीसरा चैप्टर जल संसाधन, ठीक है। इसके मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। पृथ्वी का कितने प्रतिशत भाग जल से घिरा है, ठीक है। तो देखिए एक बट्टे चार, एक बट्टे तीन, तीन बट्टे चार या तीन बट्टे दो। तो करेक्ट ऑप्शन होगा तीन बट्टे चार, ठीक है ना, लगभग पचहत्तर परसेंट, ठीक है ना। अगला है अपने वर्तमान समय में भारत में कुल विद्युत का लगभग कितना प्रतिशत भाग जल विद्युत से प्राप्त होता है? कितने प्रतिशत भाग? ऑप्शन है बीस, इक्कीस, बाईस और पच्चीस। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा अपना? इसमें हमें मिलता है लगभग कितना, इक्कीस परसेंट है जो जल विद्युत से प्राप्त होता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? कौन सा स्थान है जहाँ पे दुनिया के सबसे ज़्यादा बारिश होती है? केरल, चेरापूंजी और मौसिनराम, राजस्थान या उत्तराखंड। तो सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ होती है? चेरापूंजी और मौसिनराम में, ठीक है ना। ऑप्शन ब करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा राज्य है जहाँ पर घर में छत घर में छत जल संरक्षण ढांचा बनाने के लिए अनावश्यक मतलब आवश्यक कर दिया गया या अनिवार्य कर दिया गया? कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ पे घर पे छत होनी चाहिए और वहाँ पे जल संरक्षण करना चाहिए? ऐसा किसमें किया गया है? हरियाणा, मेघालय, तमिलनाडु या कर्नाटक। तो ये कौन से राज्य में किया गया है? तो करेक्ट ऑप्शन होगा अपने तमिलनाडु के अंदर, ठीक है ना।
अगला क्वेश्चन है अपना, हीराकुंड बांध बनाया गया है, हीराकुंड बांध कौन सी नदी पर है? तो महानदी पर, सोचने की भी जरूरत नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है ना। अगला है भाखड़ा नांगल परियोजना बनाई गई है, ये कौन सी नदी पर है? तो भाखड़ा नांगल है अपने सतलुज व्यास नदी पर, ठीक है ना, ऑप्शन पर टिक कर दोगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सातवां, सरदार सरोवर बांध बनाया गया है, सरदार सरोवर बांध कहाँ पे है? तो महानदी, दामोदर, नर्मदा या कावेरी। तो करेक्ट ऑप्शन होगा अपना नर्मदा नदी पर, ठीक है। सरदार सरोवर कहाँ पर? नर्मदा नदी पर, ठीक है। चिपका आंदोलन का संबंध है, चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? वृक्षारोपण से, स्थानीय स्वशासन, शहरीकरण या औद्योगिकरण। तो करेक्ट ऑप्शन होगा अपने वृक्षारोपण, पेड़ों से संबंधित ये आंदोलन था, ठीक है ना। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? आना सागर अजमेर में है, ठीक है, पिछोला जयपुर, ठीक है, और तालछापर चूरू में है, ठीक है, फतेह सागर उदयपुर में है। तो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा अपना बी, ठीक है ना, पिछोला अपने हो जाएगा जयपुर, ये इनकरेक्ट है, ठीक है। अगला देखते हैं, अपने समय की सबसे बड़ी कृत्रिम झील में से एक भोपाल झील बनाई गई थी, ये कौन सी शताब्दी में बनी थी? तो ये अपना हो जाएगा ग्यारहवीं शताब्दी में, ठीक है ना, ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, इस चैप्टर के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन है वो देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। पहला है, अलवणीय जल हमें सतही अपवाह और डैश स्रोत से प्राप्त होता है, तो ये कहाँ से? भौम जल से, ठीक है ना, करेक्ट ऑप्शन होगा भौम जल, ठीक है, भूमि का जल, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू ने बहुउद्देशीय परियोजनाओं को आधुनिक भारत का मंदिर कहा था। ये भी आ सकता है कि बहुउद्देशीय जल परियोजनाओं को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। फिर है भाखड़ा नांगल परियोजना, एक तो जल विद्युत उत्पादन और सिंचाई दोनों में काम में आती है, क्योंकि भाखड़ा नांगल से क्या जल विद्युत भी बनाई जाती है और सिंचाई भी की जाती है, ठीक है ना। फिर है 2006 में महाराष्ट्र और गुजरात में भारी वर्षा के दौरान बांधों से जल छोड़ा गया, ठीक है। और इसका अपना लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का कि डैश में वर्षा जल अगली वर्षा ऋतु तक संग्रहित रहता है, किसमें? टांके में, ठीक है। अगला चैप्टर देखते हैं अपना, चैप्टर नंबर फोर, कृषि। इसके पहला प्रश्न है अपना, निम्न में से कौन सा उस कृषि प्रणाली को दर्शाता है जिसमें एक ही फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है? ये कौन सी कृषि प्रणाली को दिखाता है? ठीक है, स्थानांतरित कृषि, बागबानी, गहन कृषि या रोपण। तो करेक्ट ऑप्शन होगा अपना रोपण, ठीक है ना, ये रोपण को दिखाता है। अगला है, इनमें से कौन सी एक फलीदार फसल है? फलीदार फसल को चुनना है, दालें, तिल, ज्वार तिल, मोटे अनाज या तिल, ठीक है। तो क्या होगा अपना द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है अपना, इनमें से कौन सी रबी की फसल है? रबी की फसल आपको चुनना है, ठीक है ना। चावल, चना, मोटा अनाज या कपास, तो करेक्ट ऑप्शन चना हो जाएगा। चना क्या है? रबी की फसल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, इनमें से कौन सी खरीफ की फसल है? खरीफ की फसल चुनना है, तो ऑप्शन देखिए, जौ, बाजरा, चना, सरसों। तो खरीफ की है बाजरा, ठीक है ना, बाजरा खरीफ की, बाकी सारी ये रबी की फसलें हैं, ठीक है ना। और ये सारे क्या हैं अपने रब खरीफ की फसलें और चना इधर रबी की फसल है, ठीक है ना, ध्यान रखना। अगला देखते हैं, कृषि एक क्रिया है। कृषि कौन सी क्रिया है? प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक या इनमें से कोई नहीं? तो जानते हो ये एक प्राथमिक क्रिया है, ठीक है ना। छठा है, इनमें से कौन सी जायद की फसल है? रबी और खरीफ के अलावा तीसरी होती है जायद, तो इनमें से कौन सी जायद की फसल है? गेहूं, जौ, ग्वार या फिर अपना तरबूज। तो ऑप्शन हो जाएगा तरबूज, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा चावल उत्पादक देश कौन सा है? चावल सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? तो ये होता है अपने चाइना में, ठीक है ना, चाइना ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सी रेशेदार फसल है? रेशेदार फसल के बारे में बताना बड़े आसान है, ठीक है। कौन सी है? जूट, जूट रेशेदार फसल है, ठीक है। इनमें से कौन सा मोटा अनाज नहीं है? मोटा अनाज नहीं है तो कौन सा मोटा अनाज नहीं है? तो मोटा अनाज में शामिल नहीं किया गया किसको? गेहूं को, ठीक है ना, ऑप्शन हो जाएगा ए करेक्ट, ठीक है। आगे देखते हैं इसके रिक्त स्थान। पहला क्वेश्चन है कि कृषि एक क्रिया है, क्या है? प्राथमिक क्रिया है, ठीक है। हमारे देश में, हमारे देश की दो तिहाई जनसंख्या कृषि कार्यों में संलग्न है, ठीक है। दो बटे तीन लोग हैं वो कृषि कार्यों में संलग्न हैं, ठीक है। अगला देखिए, वाणिज्यिक कृषि का एक प्रकार है क्या? रोपण कृषि। रोपण कृषि किसका प्रकार है? वाणिज्यिक कृषि का एक प्रकार हुआ, ठीक है। अगला चैप्टर देखते हैं अपने, इसके दो क्वेश्चन देखिए। कर्तन दहन कृषि को मणिपुर में पामलू कहा जाता है, ध्यान रखिए किसको? कर्तन दहन कृषि को हम पामलू कहते हैं, उधर कहाँ पे? मणिपुर में। रबी के फसलों को ऋतु में अक्टूबर से दिसंबर के मध्य बोया जाता है, कौन सी? शीत ऋतु में, ठीक है ना। कौन सी ऋतु होती है? शीत ऋतु होती है, ठीक है। अगला देखते हैं अपने चैप्टर, पांचवा चैप्टर है अपने खनिज और ऊर्जा संसाधन। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से धात्विक खनिज का उदाहरण है कौन सा है जो धात्विक खनिज है? तो लौह अयस्क, ठीक है ना, अ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सर्वश्रेष्ठ लौह अयस्क है, इनमें से कौन सा है जो सर्वश्रेष्ठ लौह अयस्क है? मैग्नेटाइट, सिडेराइट, हेमेटाइट या लिमोनाइट। तो सबसे बढ़िया कौन सा होता है? तो हेमेटाइट, ठीक है, ऑप्शन श हो जाएगा। हमारे देश का सबसे पुराना तेल उत्पादक राज्य कौन सा है? राजस्थान, ठीक है, असम, गुजरात या बिहार। करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? अपने ऑप्शन ब कर देंगे, असम, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारे देश का सर्वाधिक बॉक्साइट उत्पादन वाला राज्य कौन सा है? जिसमें सर्वाधिक बॉक्साइट उत्पादित होता है वो राज्य कौन सा है? तो ये अपने उड़ीसा, स ऑप्शन टिक कर देंगे, ठीक है ना। उड़ीसा में सर्वाधिक बॉक्साइट का उत्पादन होता है। कितने प्रकार के खनिजों की पहचान की जा चुकी अब तक? तो देखिए 200, 500, 2000 या 1500, तो ऑप्शन श करेक्ट हो जाएगा 2000, ठीक है। छठा क्वेश्चन है, मैग्नेटाइट लोह अयस्क में लोहांश ये लोहे का कितना अंश पाया जाता है मैग्नेटाइट के अंदर? तो देखिए पचास, साठ, सत्तर या अस्सी परसेंट कितना होता है? तो सत्तर परसेंट उसमें लोहांश होता है, किसमें? मैग्नेटाइट में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कन्नड़ भाषा में कुदेर शब्द का अर्थ क्या होता है? कुदेर जो शब्द है इसका अर्थ क्या होता है कन्नड़ भाषा में, ठीक है ना। तो गधा, घोड़ा, ऊँट या फिर है अपने भैंस, तो क्या होगा? घोड़ा, ठीक है, ऑप्शन ब हो जाएगा करेक्ट। फिर है राजस्थान में तांबे की खदानें हैं, तांबे की खदानें कहाँ हैं? खेतड़ी, अजमेर, कोटा या फिर है अपने श्री गंगानगर। तो ये कहाँ है? ये अपने खेतड़ी, ठीक है ना, खेतड़ी में। अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सा खनिज ऊर्जा खनिज है? चूना पत्थर, बलुआ पत्थर, कोयला या जस्ता, इनमें से कौन सा है जो अपने ऊर्जा खनिज है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अपने कोयला, ठीक है ना, कोयला ऊर्जा खनिज है, ठीक है। यूरेनियम तथा थोरियम से प्राप्त होती है कौन सी ऊर्जा है जो यूरेनियम और थोरियम से प्राप्त होती है? तो देखिए जल विद्युत, पवन विद्युत, ताप विद्युत या आणविक और परमाणु। तो कौन सी ऊर्जा मिलेगी? आणविक और परमाणुक ऊर्जा। तो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा अपना द ऑप्शन करेक्ट, ठीक है ना। अगला देखते हैं, दांतों को गलने से रोकता है, दो दांतों को गलने से रोकने वाली चीज कौन सी है? हेमेटाइट, फ्लोराइड या इल्मेनाइट या चूना पत्थर। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? करेक्ट ऑप्शन होगा अपने फ्लोराइड, ठीक है ना। अगला है, हमारे देश में ज्वारीय ऊर्जा उत्पन्न करने हेतु आदर्श क्षेत्र है, आदर्श क्षेत्र कौन सा है? तो अपने हो जाएगा कच्छ की खाड़ी, खंबात की खाड़ी, सुंदरवन डेल्टा, सब उपरोक्त सभी, ठीक है ना, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं अपने इसमें रिक्त स्थान महत्वपूर्ण रिक्त स्थान देखिए कि डैश भारत का सबसे बड़ा खनिज उत्पादक राज्य कौन सा? उड़ीसा। याद रखना उड़ीसा सबसे ज्यादा मैग्नीज, मैग्नीज का उत्पादक राज्य है उड़ीसा, ठीक है। खनिज सामान्यतः सामान्यतः कौन सा में पाए जाते, कहाँ पाया जाता है? तो आग्नेय और कायांतरित चट्टानों में पाए जाते हैं, ठीक है। भारत एक उष्णकटिबंधीय देश है, ठीक है ना। गुजरात के सबसे महत्वपूर्ण तेल, तेल जो क्षेत्र है वो कौन सा है? अंकलेश्वर, ठीक है ना। अगला कृष्णा गोदावरी नदी बेसिन में गैस के विशाल भंडार है, कौन सी? प्राकृतिक गैस के, ठीक है। अगला है भारत में डैश ऊर्जा के उत्पादन की महान संभावनाएं किसे? सौर ऊर्जा की, ठीक है। अगला है महासागरीय, महासागरीय तरंगों का उपयोग विद्युत उत्पादन के लिए किया जा सकता है, ठीक है। फिर है आर्थिक विकास के लिए एक आधारभूत क्या? खनिज। खनिज आर्थिक विकास के लिए एक आधारभूत जो आवश्यकता है वो है, ठीक है ना। अगला चैप्टर है अपने छठा, ठीक है, क्योंकि इस बुक में अपने सात चैप्टर है, ठीक है ना। तो छठे के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं, विनिर्माण उद्योग, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है? कौन सा है जो बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में? तो एल्यूमिनियम प्रगलन, ठीक है। फिर है अपना निम्न में से कौन सा उद्योग दूरभाष, कंप्यूटर आदि संयंत्र निर्माण निर्मित करते हैं? तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा अपने? और देखिए स्टील, एल्यूमिनियम प्रगलन या इलेक्ट्रॉनिक्स या सूचना प्रौद्योगिकी, तो ऑप्शन डी करेक्ट कर देंगे, ठीक है ना। अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सी एजेंसी सार्वजनिक क्षेत्र में स्टील को बाजार में उपलब्ध करवाती है? इनमें से कौन सी जो स्टील को बाजार में उपलब्ध करवाती है? तो वो अपने हैं सेल, ठीक है ना, ऑप्शन ब टिक कर देंगे। अगला है, निम्न में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है? तो चूना पत्थर को कच्चे माल में प्रयुक्त करने वाला उद्योग कौन सा है? सीमेंट उद्योग है, ठीक है, सिंपल ही है, ठीक है। और निम्नलिखित में से कौन सा आधो आधारभूत उद्योग है जो आधारभूत माना जाता है? तो कौन सा है अपने? तो देखिए ऑप्शन देखिए, लोह इस्पात, सीमेंट प्रगलन, एल्यूमिनियम प्रगलन या उपरोक्त सभी। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अपना ए, ठीक है, इस्पात, ठीक है, ये आधारभूत उद्योग है, लोह इस्पात, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चीनी मिलों की सर्वाधिक सघनता किन राज्यों के अंदर है? यहाँ पे ऐसे दो राज्य कौन से हैं जहाँ पे चीनी की सघनता सबसे ज़्यादा है? तो उत्तर प्रदेश और बिहार, ठीक है ना। यहाँ पे चीनी की मिलें बहुत ज़्यादा, शक्कर के बहुत ज़्यादा बड़े बड़े कारखाने यहाँ पे मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है अपना, निम्न में से कौन सा कृषि आधारित उद्योग नहीं है जो कृषि पे निर्भर नहीं करता? देखो पटसन करेगा, रबर भी करेगा, सीमेंट का कृषि से कोई लेना देना नहीं, चीनी भी कृषि आधारित है, ठीक है। अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सा शहर, इसमें ऑप्शन स करेक्ट है ना, निम्न में से कौन सा शहर भारत की इलेक्ट्रॉनिक राजधानी कहलाता है, जिसको हम इलेक्ट्रॉनिक राजधानी कह सकते हैं, कौन सा शहर है? तो आप जानते हो बेंगलुरु, ठीक है ना, बेंगलुरु ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा उपभोक्ता उद्योग है? उपभोक्ता उद्योग है, ठीक है। ऑप्शन है एल्यूमिनियम प्रगलन, तांबा प्रगलन या लोह इस्पात या फिर है सिलाई मशीन। तो उपभोक्ता उद्योग कौन सा है? सिलाई मशीन, ठीक है ना। अगला देखते हैं दसवां क्वेश्चन अपना, हमारे देश में पहला सीमेंट उद्योग कारखाना लगाया गया था, कहाँ लगाया गया था ये पहला सीमेंट उद्योग कारखाना? तो ये लगा था अपने चेन्नई के अंदर, ठीक है ना। अगला देखते हैं अपने नेक्स्ट है इसके रिक्त स्थान वाले प्रश्न, ठीक है। 1950 के दशक में भारत तथा चीन, यहाँ पे क्या लिखेंगे? चीन, ठीक है ना। भारत तथा चीन ने लगभग एक समान मात्रा में इस्पात उत्पादित किया था। अगला है भारत जापान, यहाँ लिखेंगे जापान को सूत का निर्यात करता है, ठीक है। कृषि तथा उद्योग एक दूसरे से पृथक नहीं है, मतलब कृषि और उद्योग दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है ना, दोनों एक दूसरे पे निर्भर है, ठीक है। अगला है भारत का पहला सीमेंट उद्योग 1904 में चेन्नई में स्थापित हुआ था, सीमेंट उद्योग, ठीक है ना। अगला है बेंगलुरु को भारत की इलेक्ट्रॉनिक राजधानी के रूप में जाना जाता है, ठीक है ना, ध्यान रखना। और इस चैप्टर का अपना जो इस बुक का लास्ट चैप्टर है उसके बारे में बात करते हैं, जो कि है राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है अपना, निम्न में से कौन सा राज्य हजीरा विजयपुर जम जगदीशपुर पाइपलाइन से नहीं जुड़ा हुआ है? इनमें से कौन सा राज्य जो इस पाइपलाइन से नहीं जुड़ा है? तो कौन सा राज्य अपने? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात या उत्तर प्रदेश। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अपने महाराष्ट्र, ठीक है ना, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से परिवहन का कौन सा साधन वाहनांतरण हानियों तथा देर को घटाता है? कौन सा है जिसमें वाहनांतरण हानियां और देरी घटती है और जल्दी समय में काम हो जाता है? ये कौन सा होगा? तो पाइपलाइन परिवहन, ठीक है। अगला देखिए, इसमें वाहन की जरूरत नहीं होती और कम समय में चीज़ पहुंच जाती है, ठीक है ना। अगला है अपना, निम्नलिखित में से कौन से दो दूरस्थ स्थित स्थान पूर्वी पश्चिमी गलियारों से जुड़े हुए हैं? इनमें से कौन से दो स्थान हैं? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अपने सिलचर और पोरबंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा परिवहन साधन भारत में प्रमुख साधन है? भारत में मुख्य रूप से कौन सा साधन है जो प्रमुख है, ठीक है ना। तो ये सड़क परिवहन भारत में सबसे महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दो या दो से अधिक देशों के व्यापार को दर्शाता है? दो या दो से अधिक देशों के बीच में व्यापार को दर्शाने वाला है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, ठीक है ना। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मतलब दो या दो से अधिक देशों के बीच में किया जाने वाला व्यापार। अगला है, भारत का प्राचीनतम कृत्रिम पतन है, तो कौन सा है? विशाखापट्टनम या हल्दिया, चेन्नई या मुंबई? तो कौन सा है जो प्राचीनतम है? तो चेन्नई, ठीक है ना, ऑप्शन स करेक्ट है। फिर है, भारत में प्रथम रेलगाड़ी चलाई गई थी, पहली रेलगाड़ी कब चलाई गई थी भारत में? तो करेक्ट ऑप्शन होगा अपने अठारह सौ तिरपन के अंदर, ठीक है ना, अ ऑप्शन। फिर है, भारत रेल परिवहन को कितने कितने रेल प्रखंडों में पुनः संकलित किया गया है? तो करेक्ट ऑप्शन होगा अपने सोलह, ठीक है ना, सोलह रेल प्रखंडों में बांटा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग की सड़क कितने लेन वाली बनाई गई है? इसमें ये जो सड़क है वो कितने लेन की बनाई गई है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अपने छह लेन की, ठीक है ना। और अगला है, भारत का सड़क जाल लगभग कितने लाख किलोमीटर तक फैला हुआ है सड़क जाल? तो ये अपने छप्पन लाख किलोमीटर, ठीक है ना। और अपने रिक्त स्थान वाले देखिए, इसके रिक्त स्थान वाले में देश में पाइपलाइन परिवहन के तीन प्रमुख जाल हैं। कितने प्रमुख जाल है पाइपलाइन वाले? तीन, ठीक है। भारत के लोग प्राचीन काल से समुद्री यात्रा करते रहे हैं, ठीक है ना, समुद्री यात्रा करते रहे हैं। फिर हल्दिया और इलाहाबाद के मध्य गंगा जल मार्ग है, ठीक है, कहाँ है? हल्दिया और इलाहाबाद के बीच में। फिर दूरसंचार तंत्र में भारत एशिया महाद्वीप में अग्रणी स्थान पर है, ठीक है, दूरसंचार तंत्र में, ठीक है। और इसके लास्ट है, समाचार पत्र लगभग सौ भाषा और बोलियों में प्रकाशित होते हैं, ठीक है ना, ये पड़ा सौ, ठीक है। इस प्रकार से अपनी दूसरी बुक भी कंप्लीट हुई। इस प्रकार से आपको सभी बुक्स के हर टाइप के क्वेश्चंस यहाँ मिल जाएंगे, एग्जाम में उनसे बाहर आने का चांस ना के बराबर है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।